कादर शाब को अपने अंदाज में याद किया है कि उनके अंदाज के बारे में तो यह कह सकते हैं कि वो हर्फन मौला थे हर गुंड संपन्न थे सर्व गुंड संपन्न जिसे कह सकते हैं गुंड भी जो है मतलब उनका कदरदान था मतलब खानों के खान कादर खान को हमने समने याद किया और साथ साथ में कई लोगों ने उनके चुटके लिए अंदाज को भी याद किया कुछ उनके दोस्तों को कुछ पुराने किस्तों को याद किया उनके काम करने के तरीकों की लेक लिखन के तरिकों के याद किया इंसानिट को याद किया कुछ लोगों ने शिकायत भी कि इंडस्टी की शिकायत और उनलности की शिकायत अब हम सब को करीब सेम होती जा रही है कि जब किसी लेजेंड का स्वार्गॉस हो जाता है या कोई इस दुनिया को छोड़ की चला जाता है तो हमारे बॉल्यूड के लोग उस पर जो रियक्ट करते हैं बड़े-बड़े कलाकार मैं समझता हूं कि वह गलत है क्योंकि अभी तक बहुत बड़े-बड़े कलाकारों को कुछ ट्विट यह कोई ऐसा मामला आए न पॉंबे से बाहर के लोग हिंदुस्तान हिंदुस्तानी सिनिमा का चाहता दर्शक उन तक यह बात पहुंचेगी तो आप स्टार लोग आप उनकी दोड़कोडी की हो जाओगे ऐसे मत कीजिए आप फिल्म ही बनी है मगर साथ में इल्म ही भी बनी है आपको यह जग्यात हो समझना चीए है कि हो किस राइटर ने आपको बनाए किस सिंगर ने आपको बनाए किसके गाने से आप आज भीयात की जाते हो एक किसके डालग से आप जाती हो मुझे लगता कि Bollywood जो है वो सिर्फ फल देख रहा है पत्ते देख रहा है लेकिन जड़ को भूल रहे हैं और जड़ जो है जो हमारी सीनेर है कोई भी जितने बड़ी सीनेर है चे वो काका राइसकरना जी हो चाहे कादर जी हो इतने बड़ी लेजन्ड जो सुनने मिलता है हम लोगों के फलाने आटिस्ट के लिए कुछ जरूरती या कुछ कोई भी कलागार हो सब का दिन आने वाला है सब सब उस दौर से गुजरेंगे ऐसा नहीं कि कोई हमेसा उपर होगा सब को नीचे आना है लेकिन जब आप नीचे रहते हो उस वक्त अगर आपको प्यार मिल जा है ऐसे कुछ कलाकरों साथ हुआ है जैसे कि अभी आज काफी लोगों ने का कादर जी की बारे में कि उन्हें अंत में प्यार नहीं मिला तो यह बहुत ही बोलीवड के लिए बहुत शर्मनाय की बात हुई है अगर मेरी आबाद सुने होंगे तो जो कलाकार अब जिने मौका नहीं मिल रहा है जिसे लोग भूलते जा रहे हैं उसे याद किजिए उन्हें भुलाइए उनके साथ बैठी है कुछ भी उनसे काम करें लिखाइए विखाइए जो राइटर हो कोई भी हो क्योंकि कलाकार तब जिन्दा रहे थे जब उनके साथ बुरा बोलीवड खड़ा ह और मैं उम्हीद करता हूं कि बोलीवड ऐसी गलती दुबारा ना करें उन्हें प्यार मिलें और कादर जी के लिए बस यह कहूंगा कि भगवान उनकी आत्मा को शांती दे और सुनील पाल जी ने जो यह बेड़ा उठाया आज बहुत सारी लोग आया रजा जी आया बहुत और इंट्रेस्टी जो चाहे थी वो नहीं है बगर जो लोग आई इसके पता चलता है कि यह लोग कादर जी को बहुत प्यार करते हैं और एक शुरुवात की सुनील भाई ने तो मैं चाहूंगा कि ऐसी परकरार है मतलब कोई जाय नहीं मतलब ऐसा मोगा नहीं लेकिन जब पर कोई अपसोस करने वाला नहीं है जिनको देखकर हम सब बड़े हुए इंडेस्ट्री में इतना सब कुछ दिया और धीरे-धीरे यह सब धरोहर जा रही है हमारी अब धरोहर मिलनी नहीं है तो एक जुट होकर इन पर अपसोस तो कर सकते हैं कम से कम इतना कर सकते हैं क्यो गयर फिल्मी लोग हैं उन पर भी हमारे परिवार का इंडेस्ट्री का अच्छा इंप्रेशन जाएगा कि नहीं आपस में ही अगर इनके दुख या कोई ऐसी मुसीबत आती है तो सब एक जुट होते हैं तो प्लीज मैं चाहूंगा इंडेस्ट्री के तमाम लोगों से कि ज जुख था इसे टीवी पर देखा था अंदर था और घुटन हो रही थी कैसे व्यक्त करूं तो आज इस शोकसभा में उसे व्यक्त करने का सौभाग मिला और बड़ा मन हलका भी हो रहा है और बहुत खुशी भी हो रही है कि लोग अभी भी उनको बड़ा प्यार करते थे औ और उनके लिए अपस्वास कर रहे हैं कि लोग क्या सूचते हैं जो स्टार लोग हैं जो चीक आने पर एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं और जिसका टाइम थोड़ा साब डावाडोल चलता है उस पर किनारक कस लेते हैं तो इन स्टारों को लगता है कि बॉलीवूड में आपस में बना के रखो इन्हें नहीं पता कि बॉलीवूड को देखता है दर्शक हिंदुस्तानी सिनेमा का रियल दर्शक और उन तक जब आपकी यह इमेज पहुंचती है तो फिर वह जब दर्शकों को आपको बनाया दर्शकों ने तो फिर बिगाड़ गे सकते तो आप प्लीज दर्शकों को दर्शक बहुत इमोशनल है भावक है उन्हें बेवकुप मत समझें अब बॉलीवूड ने क्या किया है बॉलीवूड के स्टारों ने यह समझना शु सब्सक्राइब करको आपको पता है नाम से क्या होता है सबको सबके साथ को में अब अमीता ऐसके साथ में तो लोग पता है कि कितने सारी फिल्म यह लिखी आप राजश खिंग ऑनको लाए सब दिलिव कुमार साभ लाए थे इतने महान के लाकार दिलिव कुमार था राजिश खी घ्ण सुपाश्टार है उन्होंने कदर खान को लाई कह अधरक फो अरुक an चालने मिल्कर प्रासा इल्मी वोजा अज़ाएं जादा फिलमी सोवाइ़ रहत बूरा लगता है कि दर्शक को बहुत कि दुर्षप्धर ओर मारे डिल से त दीकिसे खिर सिलमा एप से हैं कि झालओाना झालओाना झालओार